हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? बहुत सारे b.com program के लिए ये वीडियो है। पहली बात मैं क्लियर कर दूं ताकि बच्चे जो है आगे जाके अपना टाइम वेस्ट ना करें, एग्जाम टाइम चल रहा है और वो भी regular कॉलेज के लिए। ये वीडियो regular कॉलेज के लिए, उनका 26 का एग्जाम है और नॉन कॉलेज का भी 26 को एग्जाम है। तो सर आपके एग्जाम में पांच सवाल आएंगे। बच्चों के बड़े सारे सवाल है सर, पेपर 55 का, पिछहत्तर, 75 का है, 75 का आएगा कि 55 का आएगा? तो मैं कहूंगा 75 का है, 55 का, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आज जो इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं और बताने वाला हूं कि सर आपका फर्स्ट क्वेश्चन कौन से चैप्टर से बनता है, सेकंड कौन से बनता है, थर्ड कौन से से बनता है, फोर्थ कौन से से बनता है, फिफ्थ कौन से से बनता है। सर पहली बात करें फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर हमेशा बनेगा सर आपका यूनिट वन से। सर यूनिट वन में तो बहुत सारा है, तो एक बनेगा आपका असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, और इसके साथ नंबर दो पार्ट बनता है हमारा रेजिडेंशियल स्टेटस। तो पहला क्वेश्चन इन चैप्टर में से हमारा बन के आता है हर बार। सर दूसरा क्वेश्चन मात्र एक चैप्टर है जिसने अपने आप को पेटेंट ही करा रखा है, सैलरी। ये बनेगा सर हमारा सैलरी। सर इसके और में नहीं होंगे क्या? और में भी जो होगा वो भी सैलरी होगा, मैक्सिमम चांसेस मान के चलिए। सर क्वेश्चन नंबर अभी मैं पेपर भी दिखाऊंगा। थ्री किससे बनेगा सर? एचपी। और सर एचपी के साथ आपका कोई भी एक थ्योरी क्लब कर देंगे, जैसे आपका क्लबिंग। सर फोर किससे बनेगा sir? CG, capital gain. Sir इसके साथ क्लब कर देंगे जैसे सेट ऑफ। सर फाइव किससे बनेगा? फाइव क्वेश्चन ज्यादा चांसेस होता है थ्योरी का, और इसके अंदर अदर सोर्स का थ्योरी आ जाता है आपका सर। इसके अंदर और बाकी के जितने थ्योरी बच गए वो सारे थ्योरी इसके अंदर कवर हो जाते हैं। चलिए एक बार हम पेपर को भी डिस्कस कर लेते हैं सर। अगर हमने पेपर देख लिया है तो एक बार पेपर को भी हम देख लेते हैं कि क्या ये चीजें एप्लीकेबल है भी या नहीं है। फटाफट आ जाइए, मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं क्योंकि शायद आपको थोड़ी हेल्प हो जाए इससे। क्या हेल्प होगी सर हमारी, अभी देखते हैं। सर आपके सामने ये आ गया पेपर, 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 ये बस खत्म होने दो, इसके बाद पेपर ही स्टार्ट है एग्रीकल्चर के बाद। हालांकि हमने सारे क्वेश्चन लगभग लगभग कर लिए हैं। program वालों का कोई सिलेबस पेंडिंग नहीं है सर। कहीं बच्चे इस में चला जाए सर पीजीबीपी नहीं कराए जी, हो गया, डेप्रीशिएशन जितना कराया उतना ही आएगा। program वालों का ज्यादा दिमाग नहीं लगाना आपने और अननेसेसरी का परेशान होना भी नहीं। देखिए पेपर, हम पहला पेपर लेके आते हैं आपके सामने सर 2016 में। 2016 में जो पेपर आया उसके अंदर क्या आया सर? पहला question how determine the residential status, जो कि मैंने बताया, और इनकम दे दिया इसका। सर इसके बाद जो इसके और की बात करें, और में क्या आया सर? व्हाट इज द आपका इंटीग्रेशन, नॉन इंटीग्रेट आपका एग्रीकल्चर, मतलब वो कैलकुलेशन वाला पार्ट, मतलब और वाला किसी चैप्टर से ऑप्शन होता है, एक तो आएगा ही। इसके बाद सीनियर सिटीजन है और इसके आर ओ आर। तो देखिए पहला क्वेश्चन फर्स्ट यूनिट से बना।
सर दूसरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, आ जाइए सर। प्रॉपर पूरी तरीके से देखा जाए तो सर सैलरी डीए वगैरह सब कुछ दे दिया है। सर इसके और में क्या है सर, सैलरी ही है, दूसरा क्वेश्चन भी। चलिए सर तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं सर। तीसरा क्वेश्चन दे रखा है आपको डिटरमाइन हाउस प्रॉपर्टी, जैसे कि मैंने बताया इसका थ्योरी है और साथ के साथ इसके साथ और बी पार्ट में क्या करा इसने, बोरोड कैपिटल 24 बी दे दिया। और मैं देख लेते हैं सर हमारे साथ क्या कर रहा है ये, और में भी सर इसके क्या दिया सर, एचपी का ही दे दिया, मैंने कहा था। अब आ जाते हैं सर क्वेश्चन चार, सीजी, देखिए कैपिटल गेन का क्वेश्चन नंबर चार है, तो पेपर ना बड़ा आसान आएगा, बस आपको एक स्ट्रेटेजी मेंटली प्रिपेयर होना है, जिसने कुछ नहीं भी पढ़ा भैया इस तरीके से चलना है इसके अंदर। और आ जाते हैं सर क्वेश्चन चार तक हमने देख लिया, और में भी आपका सीजी का ही पार्ट है। अब आ जाते हैं सर हम फटाफट से क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच कहाँ गया, कहाँ गया भैया, कहाँ गया, ये रहा, यहाँ पे आ गया क्वेश्चन नंबर पांच, employee furnish the following information previous year. तो एक सैलरी का एक छोटा सा पार्ट दे दिया उन्होंने टैक्स लाइबिलिटी निकालने को, जिसमें सारे इनकम को मिक्स करके जो कि आपको ऑलरेडी आता है, और इसके बाद आपका इसके अंदर दे दिया set off and carry forward deduction under 80C। तो हाँ मैं डिडक्शन वाली चीजें भूल गया था, एक पेपर आपके सामने आ गया, दूसरा भी आपके सामने। पहला क्वेश्चन देखिए किससे आया, रेजिडेंशियल स्टेटस। सर इसके और में भी सारा रेजिडेंशियल स्टेटस, मेरे को तो बस पेपर दिखाना काम है। देखिए सर दूसरा क्वेश्चन किसका है सर, सैलरी का है, तो दिमाग माइंडसेट भी करके जाना है ना आपने एग्जाम में। दूसरा क्वेश्चन किसका है, सैलरी का है। ये regular वाले बच्चों के लिए है, वैसे तो कॉरेस्पॉन्डेंस वाले भी इसको फॉलो कर सकते हैं, बट अभी परसों 26 को है regular का, और होपफुली मैं यही प्रेयर करूंगा कि हर बच्चों का एग्जाम बहुत अच्छा जाए, उम्मीद से अच्छा जाए और सब पेपर बड़े अच्छे से करके आए। तो सर फिर से दूसरा क्वेश्चन सैलरी और में आ गया। आगे चलते हैं सर तीसरे क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्या आ गया, एचपी आ गया, तो कॉन्सेप्ट माइंड में रखिएगा। एचपी के बाद सर और में भी एचपी रखते हैं, ये ज्यादा से ज्यादा हो सकता है कई बार कैपिटल गेन दे देते हैं, नहीं तो थ्योरी दे देते हैं। अब आ जाइए सर क्वेश्चन नंबर चार, देखिए किसका है सर, कैपिटल गेन का है। क्वेश्चन नंबर चार किसका है, कैपिटल गेन का। क्वेश्चन नंबर अब सीधा हमें किसका देखना है सर, क्वेश्चन नंबर पांच, डिडक्शन दे दिया एटीई का, IT act के अंदर कौन सा डिडक्शन है। इसके बाद एक छोटा सा क्वेश्चन दे दिया, इसमें से माइनस प्लस करके दिखाना है। तो सर होपफुली ना आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा आज के डिस्कशन के बाद। 2018 सर 18 में पहला क्वेश्चन एसएससी कौन है income tax के अंदर, और फिर बता दिया रेजिडेंशियल स्टेटस बताइए, ठीक है सर। इसके बाद सर आ जाते हैं दूसरा, अगेन दूसरा क्वेश्चन जैसा कि हमने प्रिडिक्ट किया था, सोचा था, फिर से क्या आया सर, सैलरी, और इसके और में भी क्या रहेगा, सैलरी ही रहने वाला है। चलिए आइए तीसरा क्वेश्चन, अगेन एचपी का क्वेश्चन है, ट्रेंडिंग पकड़िए एग्जामिनर का। और सर कोई मैं income tax में बताऊं तो जो पहले du में पेपर बना रहे थे वही इस साल अगर पेपर बना रहे हैं, क्योंकि मेरे पास देखिए कल पेपर हुआ था पीटीपी का, तो इस पेपर का मैंने ट्रेंडिंग चेक किया तो सर अच्छा खासा कोई ट्रेंडिंग में फर्क आया नहीं है, और क्वेश्चन बड़े आसान बने हैं, लेकिन आपको प्रोविजन याद होने चाहिए। और मैं जो बातें बोल रहा हूं इससे आपको मैं कॉन्फिडेंस लाना चाहता हूं, ना कि आपको ओवर कॉन्फिडेंस में आना है, ठीक है ना, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा।
सर चलिए सर यहाँ पे क्या आ गया sir, plant A plant B valuable depreciable, यानी सर डेप्रिसिएशन का एक पार्ट जो कि हमने देखा था चौवन बी आ गया हमारा। सर क्वेश्चन नंबर इसके बाद आ जाते हैं सर, कौन सा क्वेश्चन, एक तो क्वेश्चन नंबर पांच, अगेन पांच का पार्ट हमारा थ्योरी का रखते हैं, क्लबिंग का, सेटअप का, एटीयू का, ये सारा पार्ट। आगे 2019 लास्ट पेपर है 2019, उसके बाद कोविड का तो हम बात ही नहीं करेंगे। सर पहला रेजिडेंशियल स्टेटस, सर दूसरा क्या है सर, कहीं हमारे साथ धोखा तो नहीं हो गया, ये भी चेक कर लो। सैलरी है अभी भी, तो सर इतने टाइम से फिक्स है तो अब भी तो एग्जामिनर फिक्स ही रखेगा ना, बच्चों के साथ नाइंसाफी थोड़ी होना चाहिए। आ जाते हैं सर तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा है सर, तीसरा स्टिल एचपी है, एचपी के बाद आपका सर तीसरे क्वेश्चन के बाद और में भी एचपी का ही डाला है। चौथा क्वेश्चन कौन सा है सर, फटाफट देख लीजिए आप। Fourth question, fourth question, fourth question sir, fourth question क्या है, पर्सनल कंप्यूटर ज्वेलरी, यानी अगेन कैपिटल गेन। तो जिस हिसाब से हम पैटर्न चल रहे हैं तो कई बच्चे बोलते हैं सर कोई आपकी सेटिंग वेटिंग है क्या अंदर, तो बताइए सर। भैया मैं कहता हूं मेरी पूरी सेटिंग है अंदर, पूरा पेपर लीक है, अगर आपने पढ़ा है तो पूरा पेपर लीक है, नहीं पढ़ा हो तो कुछ भी नहीं पता, सीधी सी बात है। सर सेटिंग वगैरह क्या करना है, ट्रेंड पकड़िए ना, मैं तो पास्ट एक्सपीरियंस बोलूंगा आपके साथ, जितने इतने मैं दस बारह साल से जो मैं पढ़ा रहा हूं उसका जस्ट मैं एक्सपीरियंस बोलूंगा कि du का पैटर्न इस तरीके से सेट होता है। बच्चे बस घबरा जाते हैं और गाइडेंस देखो हमें इतनी गाइडेंस नहीं मिलती थी, हम तो भाई किताब पढ़े जा रहे हैं, रेजिडेंशियल स्टेटस ही दो महीने से पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमारा साल में एक बार पेपर हुआ करता था, एनुअल मोड हुआ करता था, कोई बताने वाला नहीं था हमें, सेल्फी पढ़ रहे हैं, इधर पढ़ रहे हैं, उधर पढ़ रहे हैं, जो मन में आए लिख के हम आ गए उस तरीके से। अभी आपको तो सब कुछ फॉर्मेटिंग में मैं दे रहा हूं कि ऐसा पेपर आएगा, रिवीजन मिल रहा है, सब मिल रहा है, तो आप समझ के चलिए कि बाईस के अंदर आप एजुकेशन में बहुत लकी हैं। हम लोग एजुकेशन के अंदर बहुत सफर करते थे कि सर कोई टीचर मिल जाए, कोई पढ़ा दे ऐसे। अब तो आप सारे टीचर आपके पॉकेट के अंदर है, जब मर्जी मोबाइल पे जाइए और चेक करिए। तो सर अब आ गया, अब आ जाते हैं 2020। सर ये पेपर जो लिखा था वो तो मेरे को पता है कि क्या था उस टाइम पे, जो 2020 में कोविड आया था ना, उस टाइम पे कोई सिस्टमेटिक नहीं था कि क्या पेपर आएगा। तो पहला पेपर हालांकि रेजिडेंशियल स्टेटस दिया, दूसरा इन्होंने फॉलो किया सैलरी का ही, और सर तीसरा क्वेश्चन किसका दिया था इन्होंने, चार ही क्वेश्चन देते थे ये, एचपी का दिया और चौथा दिया कैपिटल गेन का, छह क्वेश्चन देते थे इनफैक्ट। हाँ, चौथे के बाद पांचवा छठा इन्होंने कुछ थ्योरी इस तरीके से डाल दिया था। तो मैं बीस और इक्कीस के पेपर की बात ही नहीं करूंगा सर, इसमें सारा कराया हुआ है। अब सर इंपॉर्टेंट जो बीस इक्कीस के अंदर कैपिटल गेन के क्वेश्चन है और बीस इक्कीस के अंदर जो एचपी के क्वेश्चन है वो जरूर करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उस पैटर्न पे ही आपका एचपी का क्वेश्चन आ सकता है। सैलरी बाकी पीछे का ट्रेंडिंग पकड़िए, यानी तीन क्वेश्चन पैंतालीस नंबर अगर पिछहत्तर का है तो फिक्स हो गया sir, salary HP capital gain पैंतालीस का फिक्स। इसके बाद सर रेजिडेंशियल स्टेटस भी तो फिक्स कर लो, साठ नंबर का ऐसा पेपर है जो कि लड्डू है। पांचवा क्वेश्चन थ्योरी है, और थ्योरी क्विक रिविजन में लेके आ रहा हूं आप सभी के लिए। बस मेरा एप्लीकेशन पे एक दिक्कत आ गई है कि एप्लीकेशन वो लाइव नहीं हो पा रहा। मैं दिखा देता हूं आपको कि मैंने सिर्फ इस नोट्स के लिए ना एप्लीकेशन बनवाया था कि भाई बच्चों को दिक्कत ना हो, शायद आपको विजुअल हो जाए। तो अब ये एपीके फाइल है तो कुछ बच्चे डाउनलोड ही नहीं कर पाएंगे, प्ले स्टोर वाले डाउनलोड ही नहीं कर पाएंगे। तो देखिए जैसे ही प्ले स्टोर के ऊपर जा रहे हैं तो समथिंग रॉन्ग लिखा हुआ आ रहा है। जो मैंने स्पेशली सोचा था, मेरा टारगेट था कि यूट्यूब वाले बच्चों को भी मैं कुछ गाइड कर पाऊँ और नोट्स वगैरह प्रोवाइड कर पाऊँ और क्विक सुपर फास्ट रिवीजन दे पाऊँ। लेकिन फिर अब क्या करें, एक हमारा दूसरा एप्लीकेशन है उसके ऊपर फिर इतना ज़्यादा वर्कलोड आ गया है ना, तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर वर्कलोड है और बच्चे इसके अंदर पढ़ रहे हैं, तो मैं जो एग्जिस्टेंस में बच्चे हैं थोड़ा स्लो भी काम कर रहा है स्टिल, तो जो एग्जिस्टेंस में बच्चे हैं वो किस तरीके से पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे वो थोड़ा सा हमने उसके लिए सर्वर बचा के रखा है। लेकिन होपफुली मैं आप सभी को एक अनाउंसमेंट करता हूं, मैं आप सभी के साथ हूं। मेरी कोशिश यही रहेगा, मैंने तो कोशिश किया था कि सर आपको सारा कंटेंट ना वहां पे मैं फ्री में अवेलेबल करवा दूं, आप भी जाके एपीके फाइल में डाल भी दूंगा, आप भी चेक कर सकते हैं सर एप्लीकेशन वो एरर शो हो रहा है वहां पे, एपीके फाइल ना आ नहीं रहा, प्ले स्टोर वाले बोल रहे हैं वेरीफाई करेंगे। अब भाई भगवान जाने कब तक वेरीफाई करेंगे। तीन दिन पहले मैंने अप्रूवल के लिए डाल दिया था कि भैया कर दो, उन्होंने कहा कि अभी वेरीफाई में अंडर प्रोसेस चल रहा है। एनीवेज हमने सबसे बात कर लिया है, टीम से भी आपको मैसेज भी देखो यहाँ पे मैसेज तो दिख नहीं पाएगा, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ आपको मैसेज दिखा दूं। चैट पे चल रहा है, काफी बच्चे ना बहुत विश्वास नहीं करते मेरे से कि सर पता नहीं क्या बोल रहे होंगे। देखिए एप्लीकेशन डेवलपमेंट के लिए मैंने सारा चीज़ें डाल दिया इनको, आपको अगर दिख रहा हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैंने बोला था कि when will be app verify in Play Store, आपको दिख रहा हो शायद, नहीं दिख रहा हो मैं थोड़ा आगे आ जाता हूँ। देखिए लिखा था मैंने when will be verify, तो उन्होंने कहा could you please update one this. एक बंदे ने बोला सर अभी रिव्यू पे है। मैंने भगवान जाने भाई प्ले स्टोर का क्या होगा नहीं होगा भगवान जाने। तो मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है उनके लिए मैंने पूरा स्पेस बचा के रखा है। होपफुली देखिए सर्वर ना बहुत कॉस्टली आता है सर, सर्वर जो टीचर्स ले रहे हैं ना बड़े बड़े टीचर वो जानते हैं कि उनकी रात की नींद खराब हो जाती है। आपने तो बस आ, क्लिक किया एप्लीकेशन नहीं खुला, मैसेज ट्वीट जो भी करना चाहते हैं कर देते हैं, कॉल कर सकते हैं आप, सारी फैसिलिटी अवेलेबल होता है जो पेड एप्लीकेशन पे। लेकिन उनको एग्जाम के टाइम पे ऐसा हो जाना ना, मुझे भी बड़ा गुस्सा आता है। मैं भी कई बार टेक्निकल टीम को मैं भी सुना देता हूँ, भाई बच्चों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, तुम रात भर जागो लेकिन उनका काम करके दो, पहले एप्लीकेशन क्रैश नहीं होना चाहिए। उसी का अल्टरनेटिव में मैंने एक एप्लीकेशन बैकअप में बनाया था कि अगर यहाँ क्रैश हो जाए तो मेरे पेड वाले बच्चे वहां तो देख पाए, लेकिन क्या करें वो भी नहीं हुआ। मैं ये कर रहा हूं, रात तक मैं कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि एप्लीकेशन बहुत कॉस्टली आता है, मैं नाइट तक कोशिश करूंगा। जितने भी थ्योरी है ना आपका थ्योरी ए दो घंटे, दो घंटे, अभी देखो आपका 26 को पेपर है, आज 23 है, दो घंटे उस थ्योरी को सुन लीजिए और मेरे जो रिवीजन लेक्चर है उसको सुन लीजिए। सर थ्योरी से बाहर नहीं आएगा, ये मेरी गारंटीड है। सर वो बच्चे कैसे लेंगे? मैं यही कर सकता हूँ कि मैं अभी सर्वर का कॉस्टिंग देख रहा हूँ कि सर कितने का सर्वर का कॉस्टिंग पड़ रहा है। मैं होपफुली मैं सभी बच्चों को एक इंटीमेशन दे दूँगा। अगर सर्वर का कॉस्टिंग, क्योंकि आप सब दो दिन बाद पेपर है, मैं आपसे बोलूँगा सर इतने का ही सर्वर कॉस्ट आ रहा है और इतना पेमेंट करिए, तो वो जस्टिफाई है ही नहीं सर। बच्चे बोलेंगे सर यूट्यूब के ऊपर डाल दीजिए, यूट्यूब पे मैं वीडियो अपलोड करने जा रहा हूं लेकिन पीडीएफ नोट्स की दिक्कत आ गई। टेलीग्राम पे ना मैंने डाला था, बच्चों ने इतना दिमाग मतलब लगा के ऊपर चले जाता है सर प्लीज सेंड, ऊपर चले जाता है फिर सेंड, मैं बड़ा परेशान हो गया उस चीज में। तो बड़ी सीधी सी बात है, मैं यहाँ पे एक काम करने जा रहा हूं कि आपका जो मिनिमम कॉस्ट हो, और मिनिमम कॉस्ट में हो सकता है आपका नाइन्टी नाइन रुपीज का कॉस्ट हो और हो सकता है आपका फोर्टी नाइन रुपीज का कॉस्ट हो। ये सिर्फ regular वाले बच्चों के लिए, इसके अंदर वैलिडिटी डाल देंगे, regular वाले बच्चों के लिए होगा। प्लीज वो बच्चे इसके अंदर ना जाए जिनका पेपर के जनवरी में है और जिनका पेपर 49 या 99 मिनिमम प्राइस पे आपका पूरा कोर्स के सारे फीचर्स डाल देंगे। जिसके, जिस बच्चे ने अभी पढ़ाई भी नहीं करी है दो दिन के अंदर उसको अपडेट कर सकते हैं, अपडेट करके देख सकते हैं। सारे थ्योरी के रिवीजन लेक्चर हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और सभी जितने भी वीडियो हैं उसके ऊपर स्टार बना दिया है। तो जैसे ही कुछ नोटिफिकेशन आता है ना, प्लीज़ आप यूट्यूब पे मैं वीडियो डाल रहा हूँ, यूट्यूब पे कनेक्ट रहिएगा और मैं उसमें डाल दूँगा कि आप वहाँ जाके फटाफट से अपने नोट्स या पीडीएफ देख सकते हैं। मुझे बहुत ये कहते हुए दिक्कत हो रहा है कि आपका 99 या 49 का मैं यूट्यूब पे डालूँगा, यूट्यूब पे ऐसा नहीं है कि नहीं डालूँगा, मैं कल तक का वेट कर रहा हूँ, मेरा एप्लीकेशन अगर रिव्यू में हो गया तो मैं खुद ही डाल दूँगा। तो मुझे थोड़ा सा एम्बेरस भी फील हो रहा है कि मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आप पेमेंट करिए दो दिनों के लिए, लेकिन ये मेरी मजबूरी है। सर्वर कॉस्ट इतना ज़्यादा आता है कि उसको बियर करना फिर ऐसा रहेगा कि जो पेड बच्चे हैं उनको भी सर्विस नहीं दे पाएँगे, एप्लीकेशन ही क्रैश हो जाएगा। आप समझिएगा थोड़ी सी मेरी मजबूरी को। जहाँ तक हो पाया मैं यूट्यूब पे वीडियो मैंने डाला है। कल कुछ बच्चे कह रहे थे सर आपने डिडक्शन नहीं डाला, आपने सेटअप, कल सारी की सारी वीडियो मैं अपलोड कर दूँगा यूट्यूब पे। जो बच्चे पढ़ रहे थे मेरे से बिल्कुल निराश ना हो, मैं आपके साथ हूँ। तो बस यही कहना था आपसे सर। पेपर का पैटर्न भी डिस्कस हो गया और मैंने प्राइस भी बता दिया, या तो डबल नाइन का या फोर्टी नाइन, और जो भी प्राइस होता है मिनिमम आपके लिए। आ, सर ऐसा क्यों, जो भी प्राइस होगा ना सेवेंटी नाइन हो जाए एट्टी नाइन, जो सर्वर का कॉस्ट होगा वो हम इंप्लीमेंट करके मैं एक फटाफट से शॉर्ट्स बना दूँगा और बोलूँगा वहाँ जाइए, कोई कूपन कोड नहीं, किसी से नहीं पूछना, कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगा और जाके सीधा क्या करना है आपने बाय करना है, that's it, बात खत्म। तो चलिए सर मिलेंगे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much, again all the best. अच्छे से पढ़िए, बहुत अच्छे से एग्जाम जाना चाहिए और जैसा भी एग्जाम जाए बताइएगा जरूर। Thank you so much.